आखिर बांग्लादेश में हालात इतने खराब कैसे हो गए? क्या कोई है जो चाहता था कि sheikh hasina का तख्ता पलट हो जाए? माना जा रहा है कि इसके पीछे पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी I S I की साजिश हो सकती है और ये भी हो सकता है कि sheikh hasina के तख्ता पलट के पीछे चीन की भी साजिश हो, क्योंकि पाकिस्तान और चीन दोनों को sheikh hasina के भारत के साथ दोस्ती पसंद नहीं थी।
दो महीने से जिस जमीन पर sheikh hasina की सरकार खड़ी थी, उसके नीचे वो सैलाब बहुत खामोशी से बह रहा था, जिसकी वजह से sheikh hasina का किला ढह जाने की पूरी गारंटी थी। sheikh hasina सब कुछ बहुत करीब से देख रही थी। इस विरोध को दबाने की लाख कोशिश हुई, लेकिन बांग्लादेश में पब्लिक के गुस्से का सैलाब ज्वालामुखी बनकर फूटा। बांग्लादेश की प्रधानमंत्री sheikh hasina को अपना मुल्क छोड़कर जाना पड़ा। इस तरह ढह गई sheikh hasina की सत्ता, जैसे ताश के पत्तों से बनाई गई कोई इमारत होती है। इस तरह बांग्लादेश में sheikh hasina की सरकार खत्म हो गई। देखते देखते सब कुछ ढह गया। बांग्लादेश में हंगामा, सड़क पर पब्लिक, सिस्टम की नाकामी से भड़के नौजवान और sheikh hasina की सरकार पर गुस्सा, सब कुछ समानांतर चलता रहा। जून के बाद से बांग्लादेश में विरोध प्रदर्शनों का दौर ऐसा तेज हुआ कि जुलाई में नौबत फायरिंग किया गई और अगस्त शुरू होते होते sheikh hasina की मुखालफत इतनी ज्यादा बढ़ गई कि उनको बांग्लादेश को बाय बाय करना पड़ा। यानी जून में बांग्लादेश सुलगने लगा था और जुलाई में विरोध प्रदर्शन इतनी तेजी से बढ़े कि sheikh hasina को पहली बार लगा कि उनकी सत्ता कमजोर पड़ रही है। इसके बाद अगस्त की जब पांच तारीख आई तो sheikh hasina को देश छोड़कर जाना पड़ा। बांग्लादेश में sheikh hasina सरकार के खिलाफ जो पब्लिक ने बगावत की, इस दौरान हिंसा में करीब तीन सौ लोगों की मौत हो चुकी है। तीन सौ लोगों की मौत का गुस्सा जून से लेकर अगस्त तक इतना उबाल खाया कि sheikh hasina को बांग्लादेश छोड़ना पड़ा। बांग्लादेश में अब सब कुछ सेना के हाथ में है। इसी साल तेईस जून को बांग्लादेशी फौज के कमान संभालने वाले जनरल वकार उज जमा ने कहा है कि सेना पर यकीन बनाए रखें।
আপনারা সেনাবাহিনীর প্রতি আস্থা রাখেন, সশস্ত্র বাহিনীর প্রতি আস্থা রাখেন। আমি সমস্ত দায় দায়িত্ব নিচ্ছি আপনাদের জানমাল, এবং আপনাদেরকে আমি কথা দিচ্ছি যে আপনারা আশাহত হবেন না। ইনশাল্লাহ আপনাদের যত দাবি আছে সে দাবিগুলো আমরা পূরণ করব এবং দেশে একটা শান্তি শৃঙ্খলা ফিরিয়ে নিয়ে আসব।
बांग्लादेश की सेना की तादाद डेढ़ लाख से ज्यादा है। अब आगे वो जो भी करेगी दुनिया पर उसकी नजर होगी। वैसे अट्ठावन वर्ष के नए नए आर्मी चीफ वकार उज जमा ने एक तरह से बहुत आराम से sheikh hasina को पद से हटाकर अपने हाथ में देश की कमान ले ली है। लेकिन बड़ा सवाल है कि बांग्लादेश में इतनी पब्लिक ढाका की सड़कों पर कैसे आ गई? तो इस गुस्से को समझने के लिए आपको इसकी वजह समझनी होगी। sheikh hasina सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जुलाई में तेज हुआ। जुलाई में आरक्षण को लेकर बवाल तब फूटा जब हजारों छात्र बांग्लादेश की सड़कों पर उतर आए। मुद्दा उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश की आजादी के लिए लड़ने वाले लोगों के रिश्तेदारों को सिविल सेवा में आरक्षण का रहा। विरोध देखकर सरकार ने ज्यादातर कोटा वापस ले लिया, लेकिन छात्रों ने विरोध प्रदर्शन जारी रखा। जुलाई महीने में हुई हिंसा में ही दो सौ से ज्यादा लोग मारे गए। इनमें से कई लोगों की मौत पुलिस की फायरिंग में हुई थी। दो हफ्तों के दौरान करीब दस हजार लोगों को हिरासत में लिया गया। सड़क पर चलती गोलियां, छात्रों की गिरफ्तारी, बांग्लादेश में खून बहता रहा और दुनिया देखती रही, इस बात से अनजान कि इसकी सजा sheikh hasina सरकार को मिलने वाली है।
সবাইকে জানিয়ে দেন আমরা এখানে আছি, আমাদেরকে হারিয়ে যেতে দিয়েন না। আমরা ভিতরে চারজন।
সরকার এটা বলতে পারে যে রাজনৈতিকীকরণ করা হচ্ছে, যেখানে প্রথম থেকেই আমরা বলছি যে আমরা সাধারণ শিক্ষার্থী, আমরা চাচ্ছি যে একটা দেশে কিভাবে, এটা তো একটা ন্যূনতম কমন সেন্সের ব্যাপার যে একটা দেশের একশো পার্সেন্টের মধ্যে ছাপ্পান্ন পার্সেন্ট কখনো কোটা থাকতে পারে না, কখনো থাকতে পারে না। কোনো সুস্থ একটা দেশে সুস্থ সমাজ ব্যবস্থায় কখনো ছাপ্পান্ন পার্সেন্ট কোটা এটা মেনে নেওয়ার মতো না।